नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q GK पर। आज मैं आपके लिए gk का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट polity, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, ये वीडियो जो है polity polity NCERT GK का पार्ट वन है। इसके बाद जितने भी पार्ट आएंगे फ्रेंड्स, वो पार्ट भी आप जरूर देख लेना। लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या प्लेलिस्ट में डाल दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है option C doctor Rajendra Prasad. Doctor Rajendra Prasad जो थे फ्रेंड्स, ये संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। और फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो फ्रेंड्स आपका आंसर होगा सच्चिदानंद सिन्हा जो थे, ये संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी अनुच्छेद बावन। भारतीय संविधान का जो फ्रेंड्स अनुच्छेद बावन है, इसमें भारत के राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ हुई थी? सही आंसर है ऑप्शन ए कलकत्ता में। कलकत्ता में फ्रेंड्स सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? सही आंसर है ऑप्शन सी दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। भारतीय संविधान को फ्रेंड्स भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत का संविधान कब स्वीकार किया गया? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी 26 नवंबर 1949 को। 26 नवंबर 1949 को फ्रेंड्स भारत का जो संविधान था उसे स्वीकार किया गया था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान सभा के झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन सी राजेंद्र प्रसाद, जो कि हमारे देश के पहले राष्ट्रपति भी थे। ये संविधान सभा के झंडा समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर है ऑप्शन डी रूस। भारतीय संविधान में फ्रेंड्स मौलिक कर्तव्यों को रूस देश से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के संविधान में आपातकालीन उपबंध किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर है ऑप्शन ए जर्मनी। जर्मनी देश के संविधान से फ्रेंड्स भारत के संविधान में आपातकालीन उपबंध को लिया गया है। ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन करवाने वाला हूं। जब आपके ये 25 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, सभी क्वेश्चन मैं आपको एक बार रिवीजन भी करवाऊंगा, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएँ और याद हो जाएँ। और लास्ट में पाँच क्वेश्चन का टेस्ट भी है, जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट करके देना है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत के संविधान में समवर्ती सूची, जिसे कि हम कॉन्कुरेंट लिस्ट भी बोलते हैं, किस देश से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, ऑस्ट्रेलिया। भारत के संविधान में फ्रेंड्स समवर्ती सूची को ऑस्ट्रेलिया देश से लिया गया है, कि आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि हमारा ना करंट अफेयर का चैनल लॉन्च हो चुका है, जिसका नाम है करंट अफेयर्स बाय रवि। इसको भी फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, करंट अफेयर्स बाय रवि। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत के मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थीं? सही आंसर है ऑप्शन ए आठ। भारत के मूल संविधान में फ्रेंड्स कुल मिला के आठ अनुसूचियां थीं और प्रेजेंट में कितनी हैं? प्रेजेंट में है बारह अनुसूचियां। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान द्वारा किस संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन हर साल एग्जाम में रिपीट होता है। सही आंसर है ऑप्शन बी प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन। प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा भारतीय संविधान में भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम कांग्रेस के किस अधिवेशन में जन गण मन गाया गया था? आंसर है ऑप्शन सी कलकत्ता अधिवेशन 1911। कलकत्ता अधिवेशन 1911 में फ्रेंड्स सबसे पहले सबसे पहले जन गण मन गाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? आंसर है ऑप्शन ए उद्देशिका। उद्देशिका जो होता है फ्रेंड्स इसे संविधान की आत्मा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नए राज्य की गठन की शक्ति किसे होती है? आंसर है ऑप्शन सी संसद को। नया राज्य का जो गठन होता करने की शक्ति जो होती है फ्रेंड्स ये संसद को होती है, यह भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार पूछा गया है, भाषाई आधार पर सबसे पहले किस राज्य का गठन हुआ था? आंसर है ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश राज्य का फ्रेंड्स भाषाई आधार पर सबसे पहले गठन हुआ था। और फ्रेंड्स के बाद जो मैं आपको रिवीजन करवा रहा हूँ वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में याद होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए ब्रिटेन। ब्रिटेन देश से फ्रेंड्स भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान लिया गया है। भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति को विदेश यात्रा के अधिकार का संरक्षण प्रदान करता है? आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 21। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 21 है फ्रेंड्स ये व्यक्ति को विदेश यात्रा के अधिकार का को संरक्षण प्रदान करता है। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। फ्रेंड्स एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आपके लिए कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या आपके फैमिली में या आपके फ्रेंड सर्कल में कि कोई भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है, फ्रेंड्स हमारी ना बुक लॉन्च होने वाली है रवि gk के नाम से। फ्रेंड्स ये हमारी बुक होगी, हर एग्जाम के लिए फ्रेंड्स ये बुक काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। मतलब फ्रेंड्स ये एक बुक आपको आपके एग्जाम में 80 टू 90% मार्क्स डायरेक्टली दिला देगा। ठीक है, जल्दी फ्रेंड्स ये बुक हमारी लॉन्च होने वाली है। इस बुक का जो फ्रेंड्स लिंक होगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके आप बाय कर सकते हो।
अगला क्वेश्चन है हमारा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए कौन सी याचिका दायर की जाती है? आंसर है ऑप्शन ए, बंदी प्रत्यक्षीकरण। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए फ्रेंड्स, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 19 ए। संविधान का जो अनुच्छेद 19 ए है फ्रेंड्स, इसमें प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्यों के बारे में बताया गया है? आंसर है ऑप्शन सी, भाग चार ए। भारतीय संविधान का जो भाग चार ए है फ्रेंड्स, इसमें मौलिक कर्तव्यों के बारे में बताया गया है। एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान में ग्यारहवें मूल कर्तव्यों को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? सही आंसर है ऑप्शन बी, छियासीवां संविधान संशोधन 2002। भारतीय संविधान में ग्यारहवें मूल कर्तव्य को छियासीवां संविधान संशोधन 2002 द्वारा जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्विरोध रूप से चुने गए भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन डी, नीलम संजीव रेड्डी। नीलम संजीव रेड्डी निर्विरोध रूप से चुने गए भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है ऑप्शन डी, राष्ट्रपति। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं ये वित्त आयोग की नियुक्ति करते हैं। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं फ्रेंड्स हम इस वीडियो का, और इसके बाद सभी क्वेश्चन का मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूँ। केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री जो होते हैं फ्रेंड्स ये केंद्र सरकार के प्रमुख होते हैं। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 25 क्वेश्चन करवाए। अब इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है रिवीजन, मतलब जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको करवाए हैं अब फटाफट से मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ। और फ्रेंड्स जो हमारा करंट अफेयर का चैनल है उसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए, नाम है current affairs by Ravi. First question है रिवीजन का, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन थे? आंसर है doctor Rajendra Prasad. Next question revision का, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ हुई थी? आंसर है कलकत्ता में 1774 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? आंसर है दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रिवीजन का, भारत का संविधान कब स्वीकार किया गया? आंसर है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपके लिए ना पांच क्वेश्चन का टेस्ट भी रखा है, तो टेस्ट वाला पार्ट आप जरूर अटेम्प्ट करना। और फिर जल्दी ना हमारी बुक लॉन्च होने वाली है रवि gk के नाम से। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, ये बुक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी। मैक्सिमम क्वेश्चन आपको हमारी बुक से देखने को मिल जाएंगे आपके एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? आंसर है राजेंद्र प्रसाद।
भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर है रूस। भारत के संविधान में आपातकालीन उपबंध किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर है जर्मनी। भारत के संविधान में समवर्ती सूची, जिसे कि हम कॉन्करेंट लिस्ट भी बोलते हैं, किस देश से लिया गया है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन कर रहे हैं हम रिवीजन का। भारत के मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थी? आंसर है आठ। और प्रेजेंट में कितनी है फ्रेंड्स? बारह है। किस संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान द्वारा नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया? आंसर है प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन। काफी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा, सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम ओरिएंटेड हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सर्वप्रथम कांग्रेस के किस अधिवेशन में जनगण मन गाया गया था? आंसर है कलकत्ता अधिवेशन 1911। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? आंसर है उद्देशिका। नए राज्य की गठन की शक्ति किसे होती है? आंसर है संसद को। अगला क्वेश्चन है हमारा, भाषाई आधार पर सबसे पहले किस राज्य का गठन हुआ था? आंसर है आंध्र प्रदेश का। भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर है ब्रिटेन से। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति को विदेश यात्रा के अधिकार का अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? आंसर है अनुच्छेद 21। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए कौन सी याचिका दायर की जा सकती है? आंसर है बंदी प्रत्यक्षीकरण। संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद 19 ए। अगला क्वेश्चन कर रहे हैं हम रिवीजन का। भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य के बारे में बताया गया है? आंसर है भाग चार ए। भारतीय संविधान में ग्यारहवें मूल कर्तव्यों को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? आंसर है छियासीवां संविधान संशोधन 2002। निर्विरोध रूप से चुने गए भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? आंसर है नीलम संजीव रेड्डी। वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति करते हैं। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं हम रिवीजन का, इसके बाद टेस्ट है, टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करना आप। केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? आंसर है प्रधानमंत्री होते हैं। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 25 क्वेश्चन करवाए, उसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपके सभी क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। वीडियो कैसी लगी है फ्रेंड्स आपने कमेंट करके ज़रूर बताना है। अब हम टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं, आंसर आपने कमेंट करके बताना है। चलिए स्टार्ट कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के संविधान में समवर्ती सूची किस देश से ली गई है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास, आंसर आपने कमेंट करके देना है।
अगला क्वेश्चन है हमारा टेस्ट का, किस संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान द्वारा नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया? फ्रेंड्स अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए वीडियो को पॉज करके टाइम ले सकते हो। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? अगला क्वेश्चन है टेस्ट का, भाषाई आधार पर सबसे पहले किस राज्य का गठन हुआ था? नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का को कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति को विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? फ्रेंड्स मैंने आपको ये 25 क्वेश्चन करवाए, उसके बाद सभी क्वेश्चन का रिवीजन भी करवाया और उसके बाद पाँच क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया, जिसका आंसर आपने कमेंट करके देना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स ये polity का पार्ट वन वीडियो था, ठीक है, और ऐसे ही मैं आपके लिए फ्रेंड्स और भी पार्ट लेकर आता रहूँगा। अगर आप polity के सारे पार्ट कर लेते हो फ्रेंड्स, एग्जाम में आपको ज़्यादातर क्वेश्चन, मतलब मैं, मैं आपको इतनी शॉर्ट ही देता हूँ कि जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं ना एग्जाम में, सारे हम आपको करवा देंगे। और फ्रेंड्स उससे बड़ी बात क्या है कि फ्रेंड्स अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या आपके फैमिली में या आपके फ्रेंड सर्कल में कोई भी किसी के एग्जाम की तैयारी कर रहा है, तो फ्रेंड्स हमारी बुक लॉन्च होने वाली है, ठीक है, जल्दी हमारी बुक लॉन्च हो जाएगी रवि gk के नाम से। और फ्रेंड्स इस बुक का जो लिंक होगा ना, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है, रवि gk के नाम से बुक होगी, यहाँ पे हमारे चैनल का ट्रेडमार्क लगा होगा ओरिजिनल, ठीक है। जल्दी फ्रेंड्स ये बुक मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है, लॉन्च होने वाली है जल्दी, ठीक है, रवि gk के नाम से होगी। और फ्रेंड्स एक और न्यूज़ दे देता हूँ मैं आपको कि हमारा ना करंट अफेयर का चैनल लॉन्च हो चुका है। अगर आप डेली करंट अफेयर पढ़ना चाहते हो, सुबह हमारी वीडियो आती है करंट अफेयर्स बाय रवि, हमारे चैनल का नाम है करंट अफेयर्स बाय रवि, इसको भी फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका जो फ्रेंड्स लिंक है ना वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए करंट अफेयर्स बाय रवि को। और जो हमारा टेलीग्राम है फ्रेंड्स, ऑफिशियल टेलीग्राम, उसे भी ज्वाइन कर लीजिए, Ravi study I Q G K, Ravi study I Q G K, इसे भी फ्रेंड्स आप ज्वाइन कर लीजिए। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.